जैसे कि आज हम आपको अश्वगंधा सिरप के बारे में बताएंगे। जैसे कि अश्वगंधा का ये सिरप आपके मेमोरी पावर को इम्प्रूव करने का काम करता है, यानी कि आपके मेमोरी पावर को बढ़ाने का काम करता है। जैसे कि आप कोई बात सोचते रहते हैं, सोचने की वजह से आपको चिड़चिड़ापन हो जाता है, बेचैनी होने लगता है, कभी-कभी आपको घबराहट सा महसूस होने लगता है, तो इन सारी समस्याओं को ये जड़ से ठीक कर देता है और डॉक्टर के द्वारा ये काफ़ी ज़्यादा इन समस्या में भी ये सिरप प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि आपको चिड़चिड़ापन रहता है, आप किसी से बात करते हैं, थोड़ा बहुत बात करते हैं, उसके बाद में तुरंत आप गुस्से में आ जाते हैं, चिड़चिड़ापन सा होने लगता है, बेचैनी सा होने लगता है, मन आपका घबराने लग घबराने लगता है, डरने लगता है, आपके हाथ पैर एकदम कांपने के जैसे लगते हैं। तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये अश्वगंधा सिरप प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी पिलाने के लिए दिया जाता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है। जैसे कि अगर किसी को तनाव, डिप्रेशन, बेचैनी के जैसा लगातार कंटिन्यू ये समस्या बना रहता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। और जैसे अगर किसी को मिर्गी का दौरा पड़ता है, यानी अगर कोई व्यक्ति है, अगर उसे बार बार मिर्गी की झटके आते हैं, यानी मिर्गी का दौरा पड़ता है, तो आपको मालूम है झटके आते हैं, उसमें उसका जो माइंड है वो प्रॉपर रूप से काम नहीं करता है, तो इस इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि आपको नींद नहीं आता है, आपका मन वो घबराने लगता है, आप कोई बात सोचते हैं उसकी वजह से आपके सिर में दर्द हो होने लगता है, आपको प्रॉपर नींद नहीं आता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा इस समस्या में भी ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है।
और
जैसे कि आपने देखा होगा, जब कोई व्यक्ति कोई किसी से बात करता है तो वो तुरंत भूल जाता है, या कोई सामान कहीं रख देता है और वो बा, बाद में ढूंढने लगता है, उसे मिलता नहीं है, ये एक प्रकार से वो भूल जाता है कि उसने अपना सामान कहाँ पे रखा है या फिर उसने कल किसी से क्या बात किया था, वो भी भूल जाता है। तो इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। ये हमारे मेमोरी पावर को एकदम ताज़ा बना के रखता है, यानी अगर हम कोई चीज़ रखते हैं कहीं या फिर हम किसी से बात करते हैं तो उसे याद दिलाने का काम करता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के बारे में और क्या यूज़ होता है डॉक्टर के द्वारा, और क्या क्या दिक्कत, कौन कौन सी दिक्कत और कौन कौन सी समस्या मरीज को रहती है, या फिर मरीज को और कौन कौन सा रोग रहता है, क्या तकलीफ रहती है, क्या दिक्कत रहता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप का साइड इफेक्ट क्या होता है, ये सिरप किसको पिलाना चाहिए, किसको नहीं पिला पिलाना चाहिए, कितने एज से लेके कितने एज तक ये सिरप डॉक्टर के द्वारा पिलाने के लिए दिया जाता है, इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप का साइड इफेक्ट क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे। चलिए अब हम आपको इस सिरप के यूज के बारे में बताते हैं। जैसे कि अगर किसी का याददाश्त बहुत कमजोर रहता है, अगर वो किसी से बात करता है या फिर कोई सामान कहीं रख देता है और उसका दिमाग है जो प्रॉपर रूप से काम नहीं करता है, तब इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है। ये सिरप हमारे शरीर में शक्ति और बल प्रदान करता है, यानी ये सिरप हमारे शरीर में चुस्ती, फुर्ती और ताकत लाता है। ये काफ़ी अच्छा सिरप होता है। डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि अगर आप काम करते हैं तो काम करने की वजह से आपके शरीर में बहुत ज़्यादा थकावट की समस्या आ जाती है, आपको ऐसा लगेगा कि नींद के जैसा आने लगता है। आप अगर बैठ जाएंगे तो आपको नींद आने लगेगा, आपके हाथ पैरों में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहेगी, आपको बेचैनी सा समस्या रहेगा। तो इन सारी समस्याओं को ये सिरप जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये काफ़ी अच्छा सिरप होता है। डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि यदि किसी को पेट से रिलेटेड समस्या रहता है, आजकल आपने देखा होगा पेट में गैस बनना, आपको खट्टे मीठे डकार आना, गैस की वजह से आपके सीने के नीचे काफ़ी ज़्यादा दर्द होना, आपको बराबर भूख न लगना, और जैसे कि आपका पेट बराबर साफ नहीं रहता है, आपको बार बार दस्त की समस्या आता है, तो इन सारी समस्याओं को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये काफ़ी अच्छा सिरप होता है। और जैसे कि आप अगर किसी से बात करते हैं या फिर कोई चीज़ सोचते रहते हैं तो सो, सोचने की वजह से आपका जो दिल का धड़कन है वो बढ़ जाता है, कई बार घबराहट के जैसा होने लगता है, आपको डर सा लगने लगता है। तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग डॉक्टर के द्वारा सेक्सुअल प्रॉब्लम में भी ये सिरप पी, पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि ये सिरप सेक्सुअल ताकत की समस्या को ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि ये सिरप मेल या फीमेल में अगर सेक्सुअल प्रॉब्लम की समस्या रहता है तो डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग अर्थराइटिस की समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा अगर किसी के जोड़ों में दर्द है, उंगलियों के हड्डियों में दर्द है, या फिर बॉडी में कहीं पर किसी भी प्रकार के अगर ज्वाइंट में दर्द है, ज्वाइंट से संबंधित अगर कोई समस्या है, उसके हम कह सकते घुटनों में दर्द की समस्या है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है। ये सिरप इन सारी समस्याओं को जड़ से ठीक करने का काम करता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। इस सिरप का डोज कैसे डॉक्टर के द्वारा निर्धारित करके दिया जाता है। जैसे कि जो सिरप का डोज होता है ये डॉक्टर के द्वारा उसके एज, उसके बॉडी वेट के हिसाब से और उसके दिक्कत, परेशानी और उसकी समस्या को देखते हुए डॉक्टर के द्वारा इस दवा का जो डोज है, यानी जो इस सिरप का डोज है, निर्धारित करके पिलाने के लिए दिया जाता है। जैसे कि जो इस सिरप का डोज होता है डॉक्टर के द्वारा, जैसे कि 15 एम एल सुबह और 15 एम एल शाम को पिलाने के लिए, यानी मरीज को पिलाने के लिए बताया जाता है। 15 एम एल सुबह, 15 एम एल शाम को। जैसे कि खाना खाने के बाद में 15 से 20 मिनट बाद में आप इसे 15 एम एल दे सकते हैं। जैसे कि आपने 15 एम एल ये सिरप लिया तो आपको 15 एम एल पानी भी साथ में इसे पीना होगा। जैसे कि आप 15 एम एल सिरप पी लिए, उसके बाद में आप उसी ढक्कन से 15 एम एल वाटर भी मिक्स करके आपको पीना होता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। जैसे कि इस सिरप का कोई भी खास साइड इफेक्ट नहीं होता है, बट अगर कोई ये सिरप ओवरडोज की मात्रा मिलेगा तब आपको जैसे कि उसका पेट खराब हो सकता है, उसके सिर में दर्द हो सकता है, उसको वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, उसका पेट खराब हो सकता है, और भी उसको समस्या हो सकता है, उसे नींद आ सकता है, और भी इसके अलावा और भी उसे साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर आपको और भी कोई दिक्कत और भी कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें। उसके बाद में कोई भी सिरप, कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा आप उपयोग करें।